आम किसे पसंद नहीं है? आम सभी को पसंद है। और ये है हमारे आम का वृक्ष, और इस आम के वृक्ष पर बहुत ही मीठे मीठे आम लगते हैं। परंतु एक चीज़ जो दुर्भाग्य से लग चुकी है हमारे आम पर, कीड़ा। इस प्रकार का बुरादा यदि आपके वृक्ष के नीचे भी दिखे तो समझिए इसके अंदर कीड़ा है, और हमारे वृक्ष के अंदर भी कीड़ा है। हम प्रयास करते हैं उसे ढूंढकर मारने की और फिर उसका treatment करेंगे। अच्छे भले आम को बर्बाद कर देता है यह कीड़ा। देखिए बिल्कुल खा गया है, इसको हमने साफ किया है और खोज रहे हैं उस कीड़े को। इस आम के वृक्ष में भी बहुत बड़ा छेद अंदर तक कर दिया है, यानी तने को भी इसने नुकसान पहुंचा दिया है। देखिए अच्छे भले आम के पेड़ की ये हालत कर दी है, ये तने में छेद ही कर दिया है। स्थिति बहुत गंभीर बना दी है किसने, छोटे से कीड़े ने। तो इसको हम ढूंढ रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं कि मिले, और उसके बाद फिर इसका treatment करते हैं। यह मिला है कीड़ा। ये इस खजूर के बच्चे ने सारे मेरे आम के वृक्ष की हालत खराब कर दी है इस जानवर ने। अब इसमें भी चाकू लग चुका है तो यह मर गया होगा। देखिए इसका मुंह ऐसा होता है और स्प्रिंग के टाइप का दिखता है। बहुत प्रयास करने के पश्चात यह मिला है हमें गुंडा। इस गुंडे ने मेरे आम की हालत खराब कर दी है। चलिए और ढूंढने का प्रयास करते हैं। इस आम के वृक्ष से हमने प्रयास किया कि इस तना छेदक कीट को ढूंढ सके। काफ़ी हद तक हमने ढूंढे भी हैं, उनको मार दिए। अब इसमें हमने क्लोरोपायरीफास दवा छिड़क दी है ताकि जो भी और होंगे वो मर जाएंगे। इसके साथ आप फिप्रोनिल भी इसमें छिड़क सकते हैं। यह ना मिले तो आप इसमें करंज का तेल, और पहले के लोग इसमें घी डाल देते थे ताकि लाल चींटियां हो जाए और उससे भी ये कीट मर जाते थे। तो अब इसको दवा लगाने के पश्चात इसमें फफूंद ना आए उसका भी हमें कार्बन डाइऑक्साइड या और भी कोई फफूंद नाशक इस पर हम लगा सकते हैं, या बोर्डो का आप लेप भी कर सकते हैं हम, ताकि हमारा वृक्ष ये आम का बच सके। इनके लिए यह कीट बहुत घातक होता है। आप देख रहे हैं कि पूरा तना लगभग छेद कर दिया है और बहुत गहराई से अंदर तक इसमें दरारें बना दी है। तो इसका उपचार हमने कर लिया है। आशा है यह वृक्ष अब बच सकेगा।
इसके आप treatment करने के पश्चात आप इस पर एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं ताकि इसको रिकवर होने में आसानी होगी। इन पर ये घाव लग रहे हैं, अब इस पर हम एलोवेरा जेल लगा लेते हैं ताकि कुछ तो ये रिकवर करने में आसानी होगी इसको। इस पर बोडो जेल भी लगा सकते हैं, परंतु हमारे पास एलोवेरा जेल उपलब्ध है तो ये आप इस पर लगा दीजिए, इसका लेप कर दीजिए, इसके लिए भी बेहतर होगा। घाव बहुत गहरे हैं और एक कीड़ा वृक्ष के लिए सबसे बड़ा दुश्मन है जिसको तने को ही खा जाता है। इसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो तक जय हिंद, जय किसान, वंदे मातरम।